अलो फ्रेंड्स रेया फैशन में आपका स्वागत है यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और गंटी के बटन को जरूर दबाएं ता कि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके आज के इस video में मैं आपको needle बार-बार क्यों टूर जाती है उसके बारे में बताऊंगी पहला कारण है needle हमारी मशीन की size की नहीं होने के वज़े से भी टूर जाती है जैसे मारी machine है industrial machine है और उसमें हम जैसे fully automatic वाली needle लगा देंगे माली यह देखें यह फूली ओटोमेटिक मशीन की नीडल है यह देखे एक तरफ यह इस प्लेट रहता है इसमें और एक तरफ इसमें ऐसे कारो जैसे रहता है अगर हम यह नीडल इस मशीन में लगा देंगे गलती से मालीजे आपको ध्यान निये सारी एक साती रहें अगर यह आपने इस इंड तो लुट जाएगे और यह देखे यह मशीन की नीडल है यह देखे यह पर पूरी यह ल just you reopen to the यह इन डोनों की पेचान निडल की यह देखे यह जैसे आइओल है इसके पास चोटा सा ऐसे करोई निसान आघारां तो आप नीडल लगाते समय धियान रखें़िकी आपकी मचीन इंडेश्टेल राक्र separate में बहुत निडमेल त्झाइं आपको ऊट्व स्कार्ड राइप क्या मचीन चेंगा आपको दूसरा कारन बताओंगा ठ्क्राइप कर्व जो है वो मशीन के राइट साइड यानि की मशीन के अंदर की तरफ रहना चाहिए अगर हमने इसको उटी लगा दी तो हो सकता यह नीडल आपकी तूट जाए और अब मैं आपको बताऊंगी तीसरा कारण नीडल तूटने का अगर आप नीडल लगाते समय प्रोपर उस वास अबैंआ आपको चोता कारण बताऊंगी नीडल तूटने का चोता कारण है जैसे आपके नीडल मुड़ी हुई है या वि इसमें रस्टेड यानि कि जंग लगा हुआ तब भी नीडल तूट सकती है तो आप अपनी नीडल चेक कर ले टाप अगर एसा है तो आपनी र लगाया माल यह थोड़ा सा भी तीर्छा रहे गया फुट इस तरह से अगर वो नीडल आपने ध्यान नहीं दिया उसको चला ते इसमें और चला दी तो वहां पर टक्रा कर भी नीडल टूट सकती है फुट को चेंज करते से में ध्यान रखे कि अब दीरे से हाथ से इसको एक पर चला कर चेक करें कि नीडल कहीं टक्रा तो नहीं रहे अगर नीडल टक्रा रहे तो फुट को आप सई से अजेस्ट कर ले और फ्रेंड अब मैं आपको चट्टा खारण बताती हूं फ्रेंड चट्टा कारण ही एक कि जैसे आपकी नीडल आपने चेंज करते समय ध्यान नीडल नहीं रहा और वह नीडल मान लिजी यह हो ले दोन इस प्रेसर फुट के बीच में जो आपको वोल दिखाई दे रहा है नीडल प्लेट के उपर जो हो लए इस पर अगर टक्राती है तब भी नीडल टूट सकती है और आप ध्यान रखें कि आपकी नीडल कहीं टक्र पातो नीड़ी और बीच सेंटर में जाना चाहिए तो आप नीडल प्लेट को सहिशे लगाएं और अगर नीडल में अच्छे से अर्जेस्ट्मेंट करें अब आपको नीडल टूटने का साथवा कारण बताती हूँ साथवा कारण है अगर नीडल की ठे टैंसर Afghanistan ULTighty कर दी तब्ही नीडल तूर सकती है मैं आपको बताती हूँ यह देखे अगर हमने इसको यह देखेज अगर हमने इसको चल आईएंगे तब भी यह देखे नीडल क्योंकि दागा सप्लाइम नहीं हो रहा और यह देखे इस वज़े से कभी कबार दागा भी तूट सकता और नीडल भी तूट सकती है अब मैं आपको आटवा कारण बताती हूँ इसलिए आप हमेशा ध्यान रखे थ्रेट टेंसन यूनिट को फूल टाइट कभी नहीं रखे अब मैं आपको नीडल तूटने का आटवा कारण बताती हूँ अगर आपकी नीडल जरू से ज़्यादा नीची लगा रखे तब भी नीडल तूट सकती है वो मैं आपको बताती हूँ शटल में फसकर तूट सकती है इसको उपर करके बताती हूँ यह देखे आपको निडल दिखाई देरी होगी यह देखिए यहाँ पर यह निडल है अगर यह बहुत ज्यादा आ गई नीचे तो यह सटल पर ठकरा कर टूट सकती है अब मैं आपको निडल तूटने का नवा कारण बताती हूँ यदि आपने स इस शटल की सेटिंग सही से नहीं हो पाई तब भी निडल तूर सकती है यह सटल है यह देखिए मैं आपको उपर करके बताती हूं इस सटल के उपर यह सटल है इस पर टकरा कर भी निडल तूर सकती है अगर आपका सटल अरजेश्मेंट सही नहीं किया हो अगर आपने माली जे सटल चेंज किया और अरजेश्मेंट सही नहीं हुआ तब इस सटल पर टकरा कर आपकी निडल तूर सकती है तो फ्रेंड्स सटल भी आप अच्छे से अर्जेश्मेंट कर लें यदि आपको सटल अर्जेश्मेंट करने का वीडियो देखना है तो स्क्रीन पर दिये गए लिंक पर जाकर आप देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने इसका लिंक दे रखा वहां से भी आप देख सकते हैं फ्रेंड्स आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें थेंक्स